हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Decode Indian और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हाल ही में Reserve Bank of India के द्वारा जो Fintech department को सेटअप किया गया है उसके बारे में। जैसा कि आपको पता होगा कि हमारे देश में जो फिनटेक इंडस्ट्री है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है। हर दिन आपको एक नई फिनटेक कंपनी मिल जाएगी। तो इस सेक्टर को रेगुलेट करने के लिए, इसके अंदर innovation को पुश करने के लिए Reserve Bank of India के द्वारा ये डिसाइड किया गया है कि RBI के अंदर एक स्पेसिफिक department होगा जो कि सिर्फ फिनटेक कंपनियों को रेगुलेट करने के ऊपर फोकस करेगा। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि एग्जैक्टली ये फिनटेक होती क्या है, इस department को सेटअप क्यों किया जा रहा है और ये काम क्या करेगी। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने Decode Indian को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सभी गवर्नमेंट न्यूज़, पॉलिसीज़, स्कीम्स और फाइनेंशियल न्यूज़ के लिए आप इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं फिनटेक के बारे में कि एग्जैक्टली ये फिनटेक होती क्या है। बहुत ही साधारण सा कॉन्सेप्ट है। फिनटेक का मतलब होता है फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी। कोई भी ऐसी कंपनी जो कि टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके आपको फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करा रही हो वो Fintech Company कहलाती है। जैसे कि अगर आपको अभी किसी को पेमेंट करना है, किसी को भी पैसे देना है, तो बहुत लोग तो बहुत ज़्यादा लोग आजकल ऑनलाइन पे करते हैं। तो आप किसका इस्तेमाल करते हैं? फ़ोन पे का इस्तेमाल करते हैं, पेटीएम का इस्तेमाल करते हैं, उसके अलावा गूगल पे का, मोबीक्विक का, बहुत सारे ऐसे ऑलरेडी ऐप अवेलेबल हैं। तो ये जो कंपनियां हैं, ये जो ऐप्स हैं, ये क्या कर रही हैं? टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके आपको फाइनेंशियल सर्विस दे रही हैं। तो ये कंपनियां क्या हो गई? फिनटेक हो गई। इसी प्रकार से अगर आपको लोन वगैरह लेना है तो उसके लिए बहुत सारी ऐसी कंपनी अवेलेबल है जो आपको ऑनलाइन प्रोवाइड करा देगी। उसी प्रकार से अगर आपको इंश्योरेंस वगैरह करवाना है, पॉलिसी बाजार हो गया, कवर फॉक्स हो गया, इस तरीके की कंपनी अवेलेबल है। अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो उसके लिए बहुत सारी कंपनी अवेलेबल है, क्रिप्टोज वगैरह में अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो। तो ये जो सारी कंपनी है वो एक तरीके से क्या कर रही है? फाइनेंशियल सर्विसेज लोगों को प्रोवाइड कर रही है, है ना। तो यहाँ पे यही कंपनी क्या कहलाती है? फिनटेक कहलाती है। और इंडिया में ये काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। अलग-अलग, अ, सेक्टर के लिए अलग-अलग, अ, आपको Fintech Company मिल जाएगी। इंश्योरेंस के लिए आपको Fintech Company मिल जाएगी, एसेट मैनेजमेंट के लिए आपको Fintech Company मिल जाएगी, पेमेंट के लिए आपको Fintech Company मिल जाएगी, बैंकिंग के लिए आपको Fintech Company बहुत सारी मिल जाएगी। अगर इंडिया में हम बात करें, इंडिया की पोजीशन की हम बात करें, तो इंडिया एक ऐसा देश है जहाँ पे सबसे ज़्यादा जो फिनटेक एडॉप्शन है उसका रेट है। और पिछले पाँच साल में जो टोटल हमारे देश में अभी फिनटेक है, इक्कीस सौ से ज़्यादा फिनटेक ऐसी कंपनियां हैं और इसमें से सिक्सटी सेवन परसेंट कंपनियां सिर्फ पाँच साल में इस्टेब्लिश हुई हैं। और इसमें से भी अट्ठारह सौ साठ सिर्फ स्टार्टअप थे जो कि आज सक्सेसफुली काम कर रहे हैं। सत्रह ऐसे फिनटेक कंपनीज हैं जिनको कि यूनिकॉर्न का स्टेटस मिला है। यूनिकॉर्न का स्टेटस मिलने का मतलब ऐसा होता है कि अगर कोई कंपनी स्टार्टअप के रूप में स्टार्ट होती है और अगर उसका वैल्यूएशन एक स्पेसिफिक पीरियड में वन बिलियन डॉलर को रीच कर जाता है तो उसको यूनिकॉर्न का स्टेटस मिल जाता है।
तो यहाँ पे सत्रह फिनटेक कंपनीज हमारे देश में ऐसी हैं जिनको कि यूनिकॉर्न का स्टेटस मिला है। तो अब ये इतनी बड़ी, इतनी तेज़ी से जो ग्रो कर रही है हमारे देश के अंतर्गत, जाहिर सी बात है कि फाइनेंशियल सर्विसेज लोगों को प्रोवाइड कर रही है तो कहीं ना कहीं लोगों का पैसा जो है वो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इसके अंतर्गत इन्वॉल्व है। तो यहाँ पे इसको रेगुलेट करने के लिए ज़रूरी था कि एक स्पेसिफिक जो है एक डिपार्टमेंट इसके लिए क्रिएट किया जाए और इसी के लिए RBI के द्वारा ये फैसला लिया गया है। जैसे कि भारत सरकार के अंदर क्या होता है कि अलग अलग सेक्टर के लिए अलग अलग डिपार्टमेंट है। हेल्थ सेक्टर को देखने के लिए आपका हेल्थ मिनिस्ट्री है, एजुकेशन सेक्टर को देखने के लिए एजुकेशन मिनिस्ट्री है। तो उसी प्रकार से हमारी जो केंद्रीय बैंक है RBI, उसके अंदर भी अलग अलग डिपार्टमेंट है। तो यहाँ पे एक fintech department भी अब होगा। आप देख सकते हैं मनी कंट्रोल का आर्टिकल है ये नौ जनवरी का। RBI sets up fintech department to focus on the dynamically growing sector. ये जो इतनी तेज़ी से बढ़ रहा है इस सेक्टर को फोकस करने के लिए ना। यहाँ पे ये पहली बार नहीं है जब RBI ने इस तरीके का कुछ डिसीजन लिया है, क्योंकि फिनटेक कंपनियां नई तो है नहीं, आज आज ही हमने स्टार्ट नहीं किया है ऑनलाइन पे करना, काफ़ी साल से हम ऑनलाइन फाइनेंशियल सर्विसेज ले रहे हैं। 2018 से पहले जितनी सारी भी फिनटेक थी वो अनरेगुलेटेड एंटिटीज़ के तौर पे स्टार्ट हुई थी, कोई उनका रेगुलेशन वगैरह नहीं था। 2018 में RBI की सीनियर मैनेजमेंट कमेटी की मीटिंग होती है और उसमें ये डिसीजन लिया जाता है कि एक फिनटेक यूनिट को इस्टेब्लिश किया जाएगा डिपार्टमेंट ऑफ रेगुलेशन के अंतर्गत। जैसे कि मैंने आपको बोला कि RBI के अंदर अलग अलग डिपार्टमेंट होते हैं, तो डिपार्टमेंट ऑफ रेगुलेशन है एक, तो उसके अंतर्गत एक यूनिट को, फिनटेक यूनिट को इस्टेब्लिश किया गया। और इस यूनिट का तीन मुख्य उद्देश्य था। सबसे पहला उद्देश्य ये था कि फिनटेक इंडस्ट्री के अंतर्गत innovation को लाया जाए। दूसरा उद्देश्य ये था कि इन कंपनियों के द्वारा आम लोगों को जो भी सर्विसेज दी जा रही हैं वो कम कॉस्ट में हो, लोगों को काफ़ी ज़्यादा पैसा ना देना पड़े। और तीसरा चीज़ ये था कि फाइनेंशियल इंक्लूजन जो है वो इम्प्रूव हो। अब यहाँ पे उस समय में जितनी सारी भी कंपनियाँ थीं वो ज़्यादातर कंपनी सिर्फ पेमेंट को लेकर के थी, जो आपको जैसे कि यूपीआई वगैरह को लेकर के अभी ज़्यादा जो आप पेमेंट के लिए ऐप इस्तेमाल करते हैं वो यूपीआई पे काम करती है, तो ज़्यादा ऐप, ज़्यादा जो कंपनी थी फिनटेक कंपनी वो पेमेंट को लेकर के थी। तो इसीलिए यहाँ पे ये जो यूनिट था उसको फिर ट्रांसफ़र कर दिया गया था department of payment and settlement system के अंतर्गत जुलाई 2020 में, जिसको कि DPSS भी कहा जाता है। और ये जो DPSS है वो बेसिकली क्या करती है, हमारे देश में जो भी सेटलमेंट सिस्टम ऑपरेटर हैं, वीज़ा, मास्टर कार्ड, रूपे, इन सब के लिए पॉलिसी फॉर्मेशन का काम करती हैं। तो इसके अंतर्गत इसको दे दिया गया। अब अभी यहाँ पे न्यूज़ क्या है, अभी यहाँ पे ये जो पूरा फिनटेक इंडस्ट्री है उसको और भी ज़्यादा उसके ऊपर फोकस करने के लिए और innovation को और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए यहाँ पे और जो ये डायनेमिकली चेंज देखने को मिल रहा है, बहुत ज़्यादा जिसमें बदलाव देखने को मिल रहा है, उसके लिए यहाँ पे अब ये निर्णय लिया गया है कि एक अलग से fintech department को यहाँ पे स्टैब्लिश कर दिया गया है। चार जनवरी 2022 से ये काम करना भी स्टार्ट कर स्टार्ट हो गया इसका काम। और यहाँ पे इससे होता क्या है कि इससे पहले जो फिनटेक यूनिट था जिसके बारे में अभी मैंने आपको बताया, उसको यहाँ पे मिला दिया गया है इस department के अंतर्गत। और जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, RBI के द्वारा जो circular इशू किया गया था 7 जनवरी 2022 में creation of fintech department title के साथ, उसमें ये बात कहा गया है कि 4 जनवरी 2022 से ये जो पर्टिकुलर department को क्रिएट किया गया है fintech department, इसने अपना काम करना शुरू कर दिया है। और हाल ही में यहाँ पे अजय कुमार चौधरी को एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के तौर पे अपॉइंट किया गया था, तो वही इस पर्टिकुलरली जो fintech department है उसको भी हेड करेंगे। ना ये काम क्या क्या करेगा ये तो आपको पता चल ही गया होगा कि innovation को, जिसको हम लोग Hindi में नवाचार कहते हैं, उसको ये बढ़ावा देगा ताकि और भी ज़्यादा कंपनियां जो हैं वो इस सेक्टर में आकर के अच्छी सर्विसेज लोगों को प्रोवाइड करे, कंपटीशन बढ़े। इसके अलावा यहाँ पे जो चैलेंजेस फेस की जा रही हैं, जो भी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, उसको ये जो fintech department है वो यहाँ पे एड्रेस करेगा और timely manner में एड्रेस करेगा। साथ ही में यहाँ पे इनके द्वारा एक फ्रेमवर्क भी तैयार किया जाएगा फिनटेक इंडस्ट्री के लिए। और इन सब के अलावा जो इंक्यूबेशंस वगैरह होते हैं, जो कम, अगर कोई स्टार्टअप आती है कुछ चीज़ स्टार्ट करने के लिए, तो जो दूसरी कंपनी होती है हेल्प करने के लिए, फंडिंग वगैरह के लिए, तो इससे जुड़ा हुआ जो भी काम होगा ये सारा काम देखा जाएगा fintech department के द्वारा और वो सारे मैटर को रिव्यू किया जाएगा जिसका कि कुछ इम्पैक्ट होगा फिनटेक इंडस्ट्री के ऊपर। तो यही सारी चीज़ें थी जो आपको बतानी ज़रूरी थी fintech department के बारे में। I hope आपको ये आइडिया हो गया होगा कि ये department क्या काम करेगी और किस लिए इसको इस्टेब्लिश किया गया है। हमें अपना समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप इसके बारे में क्या सोचते हैं हमें अपना ओपिनियन ज़रूर बताएं।